Gupta dynasty पढ़ रहे थे और हम सभी गुप्ता एम्परर्स जो प्रोमिनेंट थे उनकी हम बात कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे cultural achievements of the Gupta dynasty. Gupta dynasty में कुछ अनोखे काम हुए थे जिसकी वजह से इसको जाना जाता है, ठीक है। इसे गोल्डन पीरियड भी कहा जाता है इंडियन हिस्ट्री का। हम बात करेंगे इसके बारे में। तो देखिए, गुप्ता रूलर्स थे वो वैदिक रिलीजन को फॉलो करते थे। वैदिक रिलीजन प्रीडिसेसर है हिंदुइज्म का, यानी कि हिंदू रिलीजन जिससे निकला है, हिंदुइज्म जिससे निकला है, उससे पहले वाला जो रिलीजन था वो वैदिक था, सनातन धर्म, ठीक है। इससे पहले कोई रिलीजन नहीं था। ये बड़े नेचर को वर्शिप करते थे। इनके जो गॉड गॉडेस थे वो सब नेचर को डिपिक्ट करते थे, जैसे कि ये सन की पूजा करते थे, ठीक है। सन नेचुरल है, विंड, रेनफॉल, इन सब के इनके अपने डिपिक्शन थे, इनको वर्शिप करने के अलग तरीके थे। वैदिक रिलीजन नहीं सिखाता किसी भी दूसरे धर्म को बुरा बताना, तो ये लोग भी किसी दूसरे धर्म को गलत नहीं बताते थे। उसी टाइम बुद्धिज़्म काफ़ी फ्लोरिश किया, इन्होंने बहुत सारे स्तूपास बनवाए गुप्ताज ने। खुद ये वैदिक रिलीजन को फॉलो करते थे, लेकिन ये हेल्प करते थे बुद्धिज़्म को भी फ्लोरिश करने में। इन्होंने बहुत सारे स्तूपास बनवाए थे, ठीक है। ये बुद्ध की एक स्टैचू है जो मथुरा में मिली थी। इसमें खास बात है ये ग्रीक स्टाइल में बनाई गई थी। देखिए यहाँ पे बुद्ध की जो लेफ्ट आर्म है उसके ऊपर एक कपड़े को इस तरीके से लपेटा गया है, ये ग्रीक स्टाइल है, ठीक है। अब देखिए जो प्रोमिनेंट राइटर्स हैं संस्कृत के, कालिदास, कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम लिखी, रघुवंशम लिखा इन्होंने, ठीक है। शूद्रक थे जिन्होंने मृच्छकटिकम लिखा। मृच्छकटिकम संस्कृत का पहला नाटक था, मिट्टी की गाड़ी इसका मतलब होता है। मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त, ये सब इसी टाइम में प्रेजेंट थे गुप्ता। अब ये ऐसा क्या था कि सभी लोग इसी टाइम में प्रेजेंट थे? गुप्ता रूलर्स थे वो काफ़ी लोगों को मोटिवेट करते थे, प्रमोट करते थे, जो कुछ अलग काम करता था उसको ये प्राइज़ देते थे, और जब लोगों को प्रेज़ करते हैं तो वो और अलग-अलग बेटर आइडियाज़ लेके आते हैं। तो ये उस टाइम में चल रहा था। अब देखिए रामायण और जो महाभारत जो आज हम पढ़ते हैं जिस फॉर्म में, वो इसी टाइम में लिखा गया था। मनुस्मृति, मनु संहिता भी इसको बोलते हैं। मनुस्मृति जिसको आज हम जिस फॉर्म में पढ़ रहे हैं प्रेजेंट डे पे, वो उसी टाइम लिखा गया था, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात, skandgupta और कुमारगुप्त दो थे जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ करवाए। दो गुप्ता रूलर्स थे, एम्परर्स थे, जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। अश्वमेध यज्ञ क्या होता है? अश्वमेध यज्ञ में जो राजा है वो अपने आप को अनाउंस कर लेता है कि मेरे रीजन में या इस कंट्री में मुझसे बड़ा पावरफुल कोई किंग है नहीं। अगर फिर वो क्या करता है, अगर कोई है तो वे वो यज्ञ करवाता है और एक घोड़े को छोड़ देता है। जिस रीजन में भी घोड़ा जाएगा उस राजा को यज्ञ करवाने वाले राजा का अपने आप को सपोर्टर बनाना पड़ेगा। अगर वो नहीं मानता तो फिर वो घोड़े को पकड़ेगा और फिर उन दोनों के बीच में युद्ध होगा। और रामायण में भी ऐसा ही हुआ था, भगवान श्री राम ने अश्वमेध का यज्ञ करवाया था। अभी रामायण सीरियल ख़त्म हुआ, आपने देखा होगा लव कुश ने वो घोड़ा पकड़ा था और फिर श्री राम की जो सेना थी उसको हराया था। तो ये अश्वमेध का यज्ञ था। और ये गुप्ताज की कोइन है, सॉरी गुप्ता कॉइन्स हैं जिनके ऊपर अश्वमेध पराक्रम लिखा हुआ है, ठीक है। यह हमारे ऑफिशियल स्पॉन्सर हैं गुरुदेव स्पाइसेस। ऑर्डर के लिए आप इन नंबर्स पे फ़ोन कर सकते हैं। अब देखिए मैथ्स उस टाइम में काफ़ी, मैथ्स की फील्ड में काफ़ी कंट्रीब्यूट किया था गुप्ता जो पीरियड था उसने। कैसे? आर्यभट्ट, वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, ये तीन बहुत बड़े नाम है मैथमेटिक्स में। आर्यभट्ट हम जानते हैं इन्होंने जीरो का इन्वेंशन किया था। वराहमिहिर या फोटो देख रहे हैं, ये जो चंद्रगुप्त सेकंड थे उनके कोर्ट में नाइन जेम्स थे, नवरत्न थे, उनमें से एक थे वराहमिहिर। और ब्रह्मगुप्त, इन्होंने ब्रह्मस्फुट लिखा था, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत बुक लिखी थी इन्होंने, ठीक है। तो ये मैथ्स के, एस्ट्रोलॉजी के बहुत बड़े विद्वान थे। ये आर्यभट्ट के एक स्टैचू है, फोटो तो उस टाइम थी नहीं, ये मैंने नेट से ढूंढी है फोटो एक स्टैचू, सॉरी आर्यभट्ट की, कुछ ऐसे रहे होंगे, देखा तो नहीं किसी ने, बट इमेजिनेशन से बनाया ये। तो इन्होंने जीरो का इन्वेंशन किया और डेसिमल सिस्टम जो आज हम यूज़ करते हैं मैथ्स में डेसिमल सिस्टम, वो भी आर्यभट्ट ने इन्वेंट किया था। अच्छा, नंबर सिस्टम इन्होंने इन्वेंट डेवलप किया। नंबर सिस्टम यानी कि काउंटिंग फ्रॉम वन टू टेन, इनको इसको भी डेवलप आर्यभट्ट ने किया। बाद में एक प्रोसेस चलता है कि हम लोगों ने कभी भी अपने अच्छे कामों का कभी हमने पेटेंट नहीं लिया, ठीक है, हमने किसी के सामने अपने अपनी तारीफ़ खुद नहीं की, तो बाकी लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया और अरब्स जो थे वो इंडिया आए थे और वो उन्होंने अरेबिक न्यूमेरल उसको नाम दे दिया, जबकि वो न्यूमेरल्स जो नंबर सिस्टम था उसको डेवलप किसने किया था? आर्यभट्ट ने। अब हमें बताया जाता है कि अरेबिक लोगों ने किया था, बट एविडेंस और प्रूफ ये है कि इसको डेवलप किया था आर्यभट्ट ने। और इन्होंने इन्वेंट किया था formula to calculate area of triangle. कोई भी ट्रायंगल है उसका एरिया फाइंड करना, ये फॉर्मूला देने वाले भी सबसे पहले आर्यभट्ट ही थे। इनसे पहले लोग मानते थे कि अर्थ ये फ्लैट है, स्फेरिकल तो किसी को था ही नहीं दिमाग में, ये पहले इंसान थे ऐसा बोलने वाले, हम पढ़ेंगे आगे। अच्छा, जो ब्रह्मगुप्त थे, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत के अलावा उन्होंने वैल्यू ऑफ पाई, पाई की वैल्यू इन्होंने सबसे पहले डिस्कवर की थी। तो ये बहुत इस टाइम में gupta dynasty के टाइम में कंट्रीब्यूट हुआ है मैथमेटिक्स की फील्ड में। देखिए astronomy भी मैथ से कहीं ना कहीं जुड़ी होती है। तो आर्यभट्ट ने क्या बताया था कि अर्थ स्फेरिकल है, ठीक है। एक ये डिपिक्शन है जिसमें आर्यभट्ट को दिखाया गया है, और ये पहले थे जिन्होंने कहा था कि सन सेंटर में है और अर्थ उसके चारों तरफ रिवॉल्व कर रही है। पहले लोग मानते थे कि अर्थ सेंटर में है और सन रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो ये करेक्ट जो बात बोलने वाले थे वो आर्यभट्ट थे। इन्होंने बताया था कि साल में 365 डेज होते हैं। 365 पॉइंट जो आज हम मानते हैं वन फोर्थ डे भी जिसमें ऐड होता है ना, सिक्स आवर्स एक्स्ट्रा होते हैं, ये इन्होंने बहुत पहले बोल दिया था जब टेलीस्कोप भी नहीं हुआ करते थे। ठीक है, इन्हें कहा जाता है साइंटि एस्ट्रोनॉमर विदाउट टेलीस्कोप। देखिए उस टाइम आज से करीब दो ढाई हज़ार साल पहले, दो हज़ार का तो रिकॉर्ड है, हो सकता है उससे भी पहले रहे हों, तो उस दौरान इन्होंने बिना टेलीस्कोप ये सब बता दिया था। और इन्होंने बताया था क्या टाइमिंग ऑफ सोलर और लूनर एक्लिप्स, यानी कि कब सूर्य ग्रहण होगा कब चंद्र ग्रहण होगा, ये प्रिडिक्ट कर लेते थे बहुत पहले का, आने वाले दस साल बीस साल का पहले ही बता देते कि इस डेट को सूर्य ग्रहण होगा, इस डेट को लूनर एक्लिप्स होगा। ठीक है, फिर इन्होंने क्या प्रूव किया, that the earth revolves around the sun. मैंने बताया ना, ये पहले थे जिन्होंने बताया कि सन सेंटर में अर्थ रिवॉल्व करती है, और ये भी बताया इन्होंने कि अर्थ अपनी सेंटर पे रोटेट भी करती है, यानी कि earth spins on its own axis. ये सब इन्होंने तब बताया जब हमारे पास साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांस नहीं थी। बहुत बड़े विद्वान थे ये आर्यभट्ट, लेकिन आज हम इनको बहुत कम इनका यूज़ होता है, बहुत कम चीज़ों में इनका नाम लिया जाता है। बाकी जो मॉडर्न डे साइंटिस्ट हैं वो अपने नाम से इनकी जो थ्योरम्स हैं उन चीज़ों को अपने नाम से चिपका रहे हैं, लेकिन आर्यभट्ट का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है। अब उस दौरान साइंस के अलावा पोइट्स और लिटरे पोइट्री और literature में भी काफ़ी कंट्रीब्यूशन हो रहा था। तो देखिए महर्षि सुश्रुत जो थे उन्होंने सुश्रुत संहिता लिखा था। सुश्रुत संहिता, सुश्रुत जी जो थे ना वो पहले सर्जन थे। ये जो स्टैचू है ये हमारे इंडिया का नहीं है कि लगे कि ये तो अपने इंडिया को ही काफ़ी ज़्यादा प्रेज करने, ये स्टैचू ऑस्ट्रेलिया में लगा हुआ है। ठीक है, और वो लिख रहे हैं सुश्रुत फादर ऑफ सर्जरी, यानी कि पूरी दुनिया मानती है कि ये फादर ऑफ सर्जरी हैं। इन्होंने सबसे पहले सर्जरी करवाई थी और आज टाइम चेंज हो गया, लोग प्लास्टिक सर्जरी करवाने विदेश जाते हैं, जबकि ये हमारे यहाँ पे हमारा खुद का साइंस था। ये पतंजलि की स्टैचू है, पतंजलि जिन्होंने योग दिया, ये एक सरपेंट दिख रहा है आपको, सांप जैसा कुछ, ठीक है। तो ये योग जब आप इनके ऊपर भी एक स्नेक दिख रहा है, मानते हैं कि ये कुंडलिनी शक्ति है जो हमारे अंदर हिडन फॉर्म में रहती है। तो ये पतंजलि की फ़ोटो है, डिपिक्ट किया है। ये उसी टाइम में थे सभी, सुश्रुत, पतंजलि, पाणिनि। पाणिनि ने संस्कृत की व्याकरण लिखी थी, ठीक है, ग्रामर लिखा था संस्कृत का। कालिदास की हम बात कर चुके हैं। रामायण महाभारत जो प्रेजेंट डे फॉर्म में है वो उस टाइम था, लिखा गया था। महर्षि पाणिनि, पाणिनि ने अष्टाध्याय लिखा था, आठ अध्यायों की एक बहुत बड़ी बुक थी जिसमें उन्होंने संस्कृत के ग्रामर लिख डाली थी, और ऐसी ग्रामर की जिसमें दो हज़ार साल हो गए हैं उसमें कहीं पॉइंट टिकाने जितनी भी मिस्टेक कोई नहीं निकाल सकता, इतनी परफेक्ट ग्रामर इन्होंने लिखी थी। ऋषि थे, महान ऋषि थे।
अब देखिए पंचतंत्र और हितोपदेश, ये बुक्स अब एक तरह से हम बोल सकते हैं कि इनको कोई पढ़ता ही नहीं है। हमारे सिलेबस में हुआ करती थी पहले, अब इनको हटा दिया है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे बिहेवियर वाइज। अब हम सोसाइटी में हमें किस तरीके से बिहेव करना है, हमारा रहन सहन कैसा हो, वो सब पंचतंत्र और हितोपदेश की जो कहानियाँ हैं वो हमें सिखाती थी। और वो भी इस तरीके से कि वो उसका जो तरीका था वो जानवरों की कहानियों से हमें मोरल्स देते थे। तो ये सब उस दौरान जो Gupta dynasty थी उस टाइम में फ्लोरिश हुआ, क्योंकि यहाँ के राजा अच्छे थे और जहाँ का राजा अच्छा होगा वहाँ की प्रजा बहुत अच्छे अच्छे इनोवेटिव तरीके बनाएगी। अब देखिए art और क्राफ्ट उस टाइम क्या क्या चल रहा था। ये नगर और द्रविडियन जो स्टाइल थे वो इसी टाइम में डेवलप हुए। ये फॉर्म है अलग अलग मकान बनाने के, डिज़ाइंस बनाने के, बिल्डिंग्स बनाने के फॉर्म है, तरीके हैं। अब statue of Buddha from Sarnath, ये सारनाथ में मिला था बुद्ध का स्टैचू, ठीक है, बहुत पुरानी है ये। मथुरा में जो मैंने अभी आपको पहले फ़ोटो दिखाया वो मथुरा से मिला था बुद्ध का। ये सभी की सभी इतनी अच्छी प्रिजर्व फॉर्म में हमें देखने को मिल रही हैं इतने हज़ार साल बाद भी, ठीक है। अजंता एलोरा के बारे में आपने सुना होगा। अजंता की जो केव्स हैं उनके ऊपर बहुत सारा काम Gupta period में ही किया गया था। मैंने कहा था ना बुद्धिज़्म का, उसमें जो अजंता की जो केव्स हैं उसमें बुद्ध की लाइफ को डिपिक्ट किया है, तो इन्होंने बुद्धिज़्म को भी काफ़ी सपोर्ट किया था गुप्ताज ने। चंद्रगुप्त टू जो थे ना, अब देखो मेटलर्जी का भी इनको काफ़ी नॉलेज था, यानी कि मेटल्स का नॉलेज। इन्होंने सिल्वर के, गोल्ड के और कॉपर के कॉइन डेवलप कर लिए थे, यानी कि इन्हें पता था गोल्ड को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, सिल्वर को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, कॉपर को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है। और इन्हें ये भी पता था कि गोल्ड प्रीशियस है, जो मेटल जितनी कम अमाउंट में हमें मिलेगा वो उतना ही ज़्यादा प्रीशियस होगा, ठीक है। नालंदा यूनिवर्सिटी को इसी टाइम सेटअप किया गया था with the help of bricks, ठीक है, ईंटें इन्होंने बनाई थी। नालंदा यूनिवर्सिटी, तक्षशिला यूनिवर्सिटी, ऐसी यूनिवर्सिटी हमारे यहाँ थी जिनमें पढ़ने विदेशों से बच्चे आते थे, ह्वेनसांग, फाहियान, ठीक है, आई आई सांग, ऐसे बहुत सारे हैं, चाइनीज़ हैं, ट्रैवलर्स हैं, जो अपनी लोग बुक्स में लिखते हैं कि इंडिया एक बहुत इंटेलेक्चुअल कंट्री है। यहाँ के गेट कीपर भी जो नालंदा के थे वो इनका एंट्रेंस टेस्ट लेते थे। तो सोचिए आप, एक गेट कीपर, चौकीदार का काम करने वाला आदमी भी कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट रहा होगा, ठीक है। अच्छा, ये जो स्टैचू है बुद्धा की, ये मिली तो हमारे इंडिया में ही थी, ठीक है, लेकिन इसको उठा ले गए ब्रिटिशर्स। अभी ये बर्मिंघम जो म्यूज़ियम है ब्रिटेन में, वहाँ ये स्टैचू रखी है। काफ़ी इसके ऊपर लोग बोल रहे हैं कि इसको हमें वापस ले आना चाहिए। इसकी जो शाइनिंग है अभी भी वैसी की वैसी है, 2000 साल इसको हो गए हैं।
सोसाइटी कैसी थी, लोगों का रहन सहन, एक दूसरे के साथ बिहेवियर कैसा था, क्या वो अरेबियंस जो थे उनकी तरह बर्बर हुआ करते थे, कबीलों में रहते थे, लुटेरे थे, या फिर क्या वहाँ के लोग डेवलप्ड थे, देखेंगे हम। सोसाइटी को चार पार्ट में डिवाइड किया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार पार्ट बताए थे। देखिए ब्राह्मण कौन होगा? जो पढ़ेगा, पढ़ाएगा और यज्ञ करवाएगा, चैरिटी करेगा, दान करेगा, उसे ब्राह्मण कहा गया। ये देखिए आप यहाँ पे स्टूडेंट और टीचर हैं, तो जो भी अभी स्टूडेंट्स हैं वो उस टाइम में ब्राह्मण थे। आगे जाके वो कोई भी ऑक्यूपेशन करेंगे वो उस हिसाब से अपने वर्ण को डिफाइन करेंगे, यानी कि बर्थ बेस्ड नहीं था, ऑक्यूपेशन बेस्ड हुआ करता था। ये क्षत्रिय है, इनकी ड्यूटी क्या होती थी? टू प्रोटेक्ट द नेशन, अपने नेशन को प्रोटेक्ट करना। उसके बाद वैश्य, ये व्यापार कर रहे हैं, इनका काम क्या हो गया? इनका काम हो गया ट्रेडिंग एंड और कॉमर्स, ठीक है, व्यापार करना। फिर है शूद्र, शूद्र का काम क्या होगा? टू प्रोवाइड सर्विस, यानी कि कोई भी सर्विस हमें की नौकर की ज़रूरत है, घर में कोई हेल्पर चाहिए, वो शूद्र होगा, ठीक है। तो एक शूद्र का बेटा भी अगर स्कूल जाके पढ़ता है तो वो ब्राह्मण होगा, वो शूद्र नहीं होगा। लेकिन बाद में मैंने कहा ना, वो जो रिलीजन था वो वैदिक था। अब हम वैदिक को हमने ख़राब कर दिया, हमने नहीं किया, ब्रिटिशर्स आए और उन्होंने हमारी बुक्स के साथ बहुत सारी, मैक्स मूलर था जैसे जर्मन था, उसने हमारे संस्कृत के जो बुक्स थी उनको पढ़ा, बहुत सारी तो चुरा ले गए और उनके अंदर उन्होंने ऐसी उल्टी सीधी चीज़ें डाल दी ताकि ये जो इंडिया की सोसाइटी है ये कभी यूनाइट न हो पाए, और इस तरीके से इनमें बहुत सारे एविल्स आ गए। अब कोई भी शूद्र का बच्चा अगर स्कूल भी जाता है तो वो शूद्र ही रहेगा, यानी कि जो हमारी सोसाइटी है वो बर्थ बेस्ड हो गई है, पहले ऑक्यूपेशन बेस्ड था। अब देखिए वुमन का क्या वहाँ पे रोल था। वुमन की जो इज्जत थी वो मतलब जो रिस्पेक्ट थी वो काफ़ी ज़्यादा थी, ठीक है, वो एक रेस्पेक्टेबल पोजीशन थी सोसाइटी में। कोई भी यज्ञ होता था, यजना परफॉर्म किया जाता था, तो वुमन का यानी कि वाइफ का अपने हस्बैंड के साथ यज्ञ में बैठना, यजना परफॉर्म करना कंपलसरी था, ठीक है, उसके बिना यज्ञ को कंप्लीट नहीं माना जाता था। तो काफ़ी रिस्पेक्टेबल पोजीशन थी। वेल सिस्टम, पर्दा प्रथा नहीं थी, ठीक है, घूंघट रखना ये सब उस टाइम में नहीं था। तो ये कब शुरू हुआ? ये शुरू हुआ अरेबिक्स के आने के बाद। देखते हैं ना वो लोग अभी भी इसको फॉलो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम कोई दूसरे डायनेस्टी देखेंगे। अभी के लिए आप एक बार जो पीछे हमने एम्परर्स पढ़े हैं एक बार उनको ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिए, ठीक है।